नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे ग्रुप डी खेल कोटे के बारे में। क्या खेल कोटे की जो ग्रेडेशन है वो 2023 वाली भर्ती में फेडरेशन वाली वैलिड होंगी या नहीं होंगी? क्या 6 जुलाई के बाद की ग्रेडेशन वैलिड होंगी या नहीं होंगी? और ग्रुप डी के रिजल्ट में टाइम क्यों लगने लग रहा है? तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं 6 जुलाई के ग्रेडेशन। जो 6 जुलाई के बाद की ग्रेडेशन है, अकॉर्डिंग टू मेरे अनुसार वो ग्रेडेशन वैलिड नहीं की जाएंगी, जहां तक मेरे को इन्फॉर्मेशन मिल रही है। 6 जुलाई की ग्रेडेशन जो है या 6 जुलाई के बाद की जो ग्रेडेशन है वो क्यों वैलिड नहीं की जाएंगी? आपने देखा होगा करेक्शन पोर्टल था, उसमें डॉक्यूमेंट 7 जुलाई से पहले के मांगे गए थे। 6 जुलाई वाली चल जाएगी, 7 जुलाई वाली नहीं चलेगी, यानी 7 जुलाई के बाद, 6 जुलाई के बाद की, ठीक है। ग्रेडेशन वो वैलिड होनी बहुत मुश्किल है जो नई ग्रेडेशन बाद में आपने लगाई थी बनवा के, ठीक है। हाँ, इसका समाधान अगर हो सकता है तो कुछ अधिकारियों से ही हो सकता है। पहले भी बहुत से कैंडिडेट खुल्लर साहब से इसके बारे में मिले थे, ठीक है, वहीं पे आप मिल सकते हैं, अगर कुछ समाधान होगा तो वहीं से होगा। उसके बाद बात आती है फेडरेशन वालों का क्या होगा। तो बिल्कुल भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। पहले तो कैंडिडेट अपने लेवल पर जो है अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा के, अपनी फेडरेशन को वेरीफाई करवा के देने लग रहे थे, लेकिन अब जो है स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने इस पर सुध ले ली है और स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट इस पर खुद ही 5 मेंबरों की कमेटी काम करने लग रही है, ठीक है। आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। साथ में 2018 वाले भी जिनका नाम नहीं आया हुआ था, बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपकी लिस्ट भी जल्दी ही एक सेकंड लिस्ट के रूप में जारी कर दी जाएगी, आपको भी शामिल उसमें कर लिया जाएगा जो कैंडिडेट बच गए थे, ठीक है। 2023 वालों को 1% भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। जो कैंडिडेट ओरिजिनल है, जिसके पास बिल्कुल लीगल जो है फेडरेशन के साथ और सही तरीके से जो है ग्रेडेशन सर्टिफिकेट बना हुआ है, उसको घबराने की आवश्यकता नहीं है। ओरिजिनल खिलाड़ी बाहर नहीं होगा। हाँ, जिसके पास ग्रेडेशन सर्टिफिकेट है ही नहीं, कोई उठा के स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट लगा रखा कोई भी, तो वो तो देखो बाहर होना तय है, ठीक है। रिजल्ट जो आएगा वो बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ आएगा, ये कह सकता हूँ मैं, क्योंकि गड़बड़ की कोई गुंजाइश नहीं बचेगी अब की बार, ठीक है। उम्मीद यही है कि कोई भी गुंजाइश गड़बड़ की नहीं रहेगी और जो ग्रेडेशन जिसके पास नहीं है, फर्जी जो कैंडिडेट कह सकते हैं, वो बाहर हो जाएंगे, वैलिड नहीं है जो वो बाहर हो जाएगा। और लेट होने का कारण भी मुख्य रूप से यही है, आपका जो रिजल्ट लेट हो रहा है ग्रुप डी का, वो लेट इसी कारण से हो रहा है, ठीक है। नहीं तो फिर अब स्पोर्ट्स वालों को रोकना पड़ेगा, बाद में फिर स्पोर्ट्स वालों को निकालना पड़ेगा। इसलिए सरकार चाहती है कि ना तो किसी की सीनियरिटी में दिक्कत आए, सभी एक साथ तो ज्वाइन कर लें, सभी एक साथ, सभी को एक साथ डिपार्टमेंट दे दिए जाएं, ठीक है। और आपका सैलरी का मैटर जो रुका हुआ है वो भी सोल्व आउट हो जाए। तो सरकार चाहती है कि सभी का एकदम से लिस्ट लगा के क्लियर कंप्लीट डाटा के साथ जो है इसको रिवाइज कर दिया जाए। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। रिजल्ट भी जल्दी देखने को मिलेगा। मुख्य रूप से कारण जो है आपका स्पोर्ट्स वाला कैटेगरी ही है, अगर ग्रुप डी का रिजल्ट जो लेट हो रहा है। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। वीडियो आपने देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।